महाराष्ट्र राज्य प्याज उत्पादक संगठन ने राज्य के प्याज किसानों से अपील की है कि वे अपना प्याज उन किसान उत्पादक कंपनियों को न दें जो National Agricultural Cooperative Marketing Federation और National Cooperative Consumers Federation of India के लिए प्याज खरीदते हैं, क्योंकि किसानों को बाजार समितियों में सरकारी प्याज खरीद दर से अधिक कीमत मिल रही है। नफेड किसानों के लिए नहीं बल्कि कंज्यूमर के लाभ के लिए काम कर रहा है, इसलिए किसान उसे सबक सिखाएं। अगर ये दोनों सहकारी एजेंसियां किसानों को कम से कम तीन हजार पाँच सौ रुपये क्विंटल का भाव दें तब उन्हें प्याज बेचने के लिए सोचें। संगठन के अध्यक्ष भारत दिघोले ने कहा कि नेफेड और एनसीसीएफ इसलिए बफर स्टॉक खरीदते हैं ताकि जब दाम बढ़े तो उसे बाजार में उतार कर सस्ता करवाया जा सके। इससे किसानों को नुकसान होता है। लेकिन जब किसान एक दो रुपए किलो प्याज बेचते हैं तब किसानों के नुकसान की भरपाई के लिए इन दोनों एजेंसियों के पास कोई योजना नहीं रहती, इसलिए किसान इन्हें प्याज न बेचें। वैसे भी ये दोनों बाजार भाव से कम दाम पर प्याज खरीदना चाहती हैं। इनकी मंशा किसानों को फायदा दिलाना नहीं है, इसलिए राज्य के किसानों में नेफेड के खिलाफ गुस्सा है। दिघोले ने बताया कि 20 जून 2024 को भी नेफेड और एनसीसीएफ के लिए प्याज की खरीद दर बाजार भाव से कम तय की गई है। यह दोनों एजेंसियां किसान उत्पादक कंपनियों के माध्यम से किसानों से बाजार भाव से कम दाम पर प्याज खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए इनकी खरीद पूरी नहीं हो रही है। अहमदनगर में दो हज़ार तीन सौ सत्तावन दशमलव सात दो रुपये, बीड में दो हज़ार तीन सौ सत्तावन दशमलव सात दो रुपये, नासिक में दो हज़ार आठ सौ तिरानवे रुपये, धुले में दो हज़ार छः सौ दस दशमलव सात पाँच रुपये, छत्रपति संभाजीनगर में दो हज़ार चार सौ सड़सठ दशमलव एक शून्य रुपये, धाराशिव में दो हज़ार आठ सौ, सोलापुर में दो हज़ार नौ सौ सत्तासी दशमलव पाँच शून्य रुपये और पुणे में दो हज़ार सात सौ उनहत्तर दशमलव आठ शून्य रुपये प्रति क्विंटल का दाम दे रहे हैं, जबकि एपीएमसी मंडियों में इससे अधिक दाम मिल रहा है। किसान संगठन का कहना है कि इस वर्ष दिल्ली में उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय द्वारा नेफेड द्वारा प्याज खरीद की साप्ताहिक दरों की घोषणा करने के लिए एक नया निर्णय लिया गया था, लेकिन चूंकि उसकी प्याज की खरीद दरें मंडी समितियों में किसानों को मिलने वाले प्याज के दाम से कम हैं, इसलिए किसानों में केंद्र सरकार के प्रति भी काफी असंतोष पैदा हो गया है। आखिर कोई सरकार या उसकी एजेंसी बाजार भाव से कम दाम पर कैसे खरीदने के लिए सोच सकती है? इस साल दोनों एजेंसियों को पाँच लाख टन के प्याज का बफर स्टॉक बनाने के लिए कहा गया है। Bureau report, Market Times TV.